बहूनाम जन्मनामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते। गीता सातवें अध्याय का उन्नीसवां श्लोक। करोड़ों जन्मों के निरंतर प्रयास के पश्चात भी जब माया निवृत्ति नहीं होती, तब फिर अंत में वो मेरी शरण में आता है, श्री कृष्ण कहते हैं। और जब भगवान की शरण में गया, उनकी भक्ति की, तब उनकी कृपा से फिर उसकी माया निवृत्ति होती है, तब उसको मोक्ष मिलता है। इसीलिए भक्ति के बिना मोक्ष नहीं होता। कंक्लूजन ये, जिमि थल बिनु जल रही न सकाई, कोटि भांति को करे उपाई, तथा मोक्ष सुख सुनु खगराई, रही न सकई हरि भगति बिहाई। असंभव है कि भक्ति के बिना मोक्ष हो जाए। लेकिन जी फिर ऐसा क्यों कहा गया वेदों में, शास्त्रों में कि ज्ञान से मोक्ष होता है? विज्ञान सारथिर्यस्तु मनः प्रग्रहवान नरः सोध्वनः पारमाप्नोति तद विष्णोः परमं पदम। कठोपनिषद पहले अध्याय की तीसरी वल्ली का नौवां मंत्र। ज्ञान से मोक्ष मिलेगा। ज्ञान मोक्ष प्रद वेद बखाना, रामायण। ज्ञान से मोक्ष मिलता है। ज्ञाना देवही कैवल्यम, यहां तक कह दिया गया कि ज्ञान से ही ही मोक्ष मिलेगा। ऋते ज्ञानान्न मुक्ति, ज्ञान के बिना मुक्ति होगी ही नहीं। इन वाक्यों का क्या अभिप्राय है फिर? हाँ देखिए ऐसा है, ये ज्ञान शब्द जो है ये बड़ा भ्रामक है। बहुत प्रकार के ज्ञान होते हैं, तो उनमें से किस प्रकार के ज्ञान से मोक्ष होता है, बस ये समझ लीजिए तो आपकी शंका का समाधान हो जाए।
किस प्रकार के ज्ञान से माया निवृत्ति होती है? त्रिगुण निवृत्ति, त्रिकर्म निवृत्ति, त्रिताप निवृत्ति, पंचकोश निवृत्ति, पंचक क्लेश निवृत्ति, आत्यंतिक दुख निवृत्ति होती है। यह स्वयं आदि शंकराचार्य जो ज्ञानियों के सबसे बड़े गुरु इस कलयुग में हुए, उन्हीं के शब्दों में सुन लीजिए। तदनुग्रह हेतु के नैव च विज्ञानेन मोक्ष सिद्धिर्भवितुमर्हति। शांकर भाष्य। अर्थात जब कोई भगवान की भक्ति करता है, उनकी शरण में जाता है और भगवान की कृपा प्राप्त करता है, तो भगवान की कृपा से जो ज्ञान होता है उस ज्ञान से मोक्ष मिलता है। ये शंकराचार्य कह रहे हैं, भगवत कृपा से प्राप्त ज्ञान ही मोक्ष प्रदान कर सकता है। अगर भगवत कृपा रहित ज्ञानी है तो अपनी बौद्धिक शक्ति वाला ज्ञान ये मोक्ष नहीं दे सकता। ये तो बहुत से बहुत अगर कुछ करेगा तो क्या करेगा? ज्ञानी भूमि जल तेज गोविंद राधे, वायु आकाश अहम भेदन करा दे। ये क्या करेगा? देखो, भूमि, फिर जल, फिर तेज, फिर उससे परे वायु, फिर उससे परे आकाश, इन पांचों तत्वों को लांग गया वो ज्ञानी। उससे परे है अहंकार, उसको भी लांग जाएगा। यहां तक वो अपनी बौद्धिक शक्ति वाले ज्ञान से पहुंच सकता है, अहंकार तक का भेदन कर सकता है। लेकिन अहंकार के बाद दो तत्व और हैं जिनको क्रॉस करे बिना उसे मोक्ष नहीं मिल सकता, ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो सकती। वो कौन कौन से तत्व हैं? अहंकार से परे महान और महान से परे प्रकृति या अव्यक्त या माया। इन दोनों को भी लांघे तब ब्रह्म तक पहुंचे।
तो इनको कैसे लांघेगा? इनको लांघने का कोई उपाय नहीं है ज्ञान मार्ग में। ये केवल भक्ति से ही लांघे जा सकते हैं। ज्ञानी महान प्रकृति गोविंद राधे, एकमात्र भक्ति ते ही भेदन करा दे। राधा गोविंद गीत। केवल भक्ति से ही ये महान और प्रकृति माने माया, इन दोनों से परे कोई जा सकता है। पंच तत्व अरु अहम का भेदन करी दे ज्ञान। राधे राधे पै बिनु भक्ति ना करी सके भेदन प्रकृति महान। राधे राधे। भक्ति शतक, उसके लिए चैलेंज है भगवान का। दैवी ह्येषा गुणमयी मम माया दुरत्यया मामेव ये प्रपद्यन्ते माया में तान तरन्ति ते। गीता सातवें अध्याय का चौदहवां श्लोक। वो भगवान की शरण में जाने से ही कोई प्रकृति को लांग सकता है। इसीलिए आदि जगतगुरु शंकराचार्य ने फिर से कहा, भगवतोर्चन भक्ति योगस्य सिद्धि प्राप्ति फलम ज्ञान निष्ठा। भक्ति योग की कृपा से जो ज्ञान मिलता है उस ज्ञान से मोक्ष मिलता है। माया निवृत्ति होती है ज्ञानी की। ये अपने सोचने, समझने, विचार करने, चिंतन करने वाले ज्ञान से ब्रह्म की प्राप्ति नहीं होती। अगर अपने सोचने, समझने, चिंतन करने वाले ज्ञान से ब्रह्म मिल जाए, भगवान मिल जाए, तो फिर वो कोई प्राकृत ब्रह्म होगा। हाँ, जिसको बुद्धि ने जान लिया, समझ लिया, प्राप्त कर लिया, असली ब्रह्म नहीं होगा वो। असली ब्रह्म तो बुद्धि से परे है।
इंद्रियेभ्य परा ह्यर्था अर्थेभ्यश्च परम मनः, मनसस्तु परा बुद्धिर्बुद्धेरात्मा महान परः, महतः परमव्यक्तमव्यक्तात् पुरुषः परः, पुरुषान्न परम किंचित सा काष्ठा सा परागतिः। कठोपनिषद पहले अध्याय की तीसरी वल्ली का दसवां एवं ग्यारहवां मंत्र। वो बुद्धि से परे है, इंद्रिय मन बुद्धि की गति नहीं है उस ब्रह्म तक। इंद्रियाणि पराण्याहुरिंद्रियेभ्यः परम मनः, मनसस्तु परा बुद्धिर्यो बुद्धेः परतस्तु सः। गीता तीसरे अध्याय का बयालीसवां श्लोक। वो बुद्धि से परे है। राम अतर्क्य बुद्धि मन बानी, मत हमार अस सुनहु सयानी। रामायण बुद्धि से अतीत है। राम स्वरूप तुम्हार, वचन अगोचर बुद्धि पर, अविगत अकत अपार, नेति नेति नित निगम वद। रामायण। तो फिर कैसे वो समझ में आ सकता है बुद्धि से? इसीलिए कृपा से ही जो ज्ञान मिलता है उस ज्ञान से ही ज्ञानी की माया निवृत्ति हो सकती होती है। अच्छा चलिए एकदम स्पष्ट रूप से समझ लीजिए, अब बिल्कुल सरल ढंग से समझा रहे हैं आपको। देखिए, मैंने आपको ये बताया था कि अनुभवात्मक ज्ञान भी दो प्रकार का होता है। ये सब अनुभवात्मक ज्ञान की चर्चा हो रही है। तो अनुभवात्मक ज्ञान में दो सेक्शन आपको बताए गए थे, एक आत्मज्ञान और दूसरा परमात्मक ज्ञान। भूले ना होंगे आप लोग। तो जिस ज्ञान से माया निवृत्ति कही गई है वेदादि ग्रंथों में, वो इन दोनों में कौन सा ज्ञान है? परमात्मक ज्ञान। उससे माया से छुटकारा मिलता है। तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्यः पंथा विद्यते यनाय। श्वेताश्वतरोपनिषद तीसरे अध्याय का आठवां मंत्र। भगवान को ही जानकर माया निवृत्ति होगी, दूसरा और कोई मार्ग नहीं। भगवान के ज्ञान से मुक्ति होगी, परमात्मक ज्ञान से, आत्मज्ञान से नहीं।
संयुक्त में तत्क्षरमक्षरंच व्यक्ता व्यक्तम भरते विश्वमीशः अनीशश्चात्मा बध्यते भोक्तृभावाच ज्ञात्वा देवं मुच्यते सर्वपाशैः। ज्ञात्वा देवं मुच्यते सर्वपाशैः। श्वेताश्वतरोपनिषद पहले अध्याय का आठवां मंत्र। भगवान को जानकर माया के पाश से छुटकारा मिलेगा। परमात्मा ज्ञान से, आत्मज्ञान से नहीं। आत्मज्ञान माने अपना ज्ञान और परमात्मा ज्ञान माने भगवान का ज्ञान। तो भगवान को जानना होगा। क्षरम प्रधानम अमृताक्षरम हरः क्षरात्मा नावीशते देव एकः तस्याभिध्यानात् योजनात् तत्त्वभावात् भूयश्चान्ते विश्वमाया निवृत्ति। श्वेताश्वतरोपनिषद पहले अध्याय का दसवां मंत्र। भगवान को जानना पड़ेगा और भगवान को जानने के लिए ज्ञान मार्ग में कोई उपाय है नहीं। ज्ञान मार्ग का तो अंतिम फल है आत्मज्ञान। वो आठ अंतरंग साधन जो है उनको करने के बाद वो कहाँ पहुंचता है? आत्मज्ञान की अवस्था पर पहुंचता है। तो आत्मज्ञान से तो माया निवृत्ति होती नहीं, वो तो परमात्मा ज्ञान से होती है। और परमात्मा ज्ञान कैसे होगा? भक्त्या त्वनन्यया शक्य अहमेवं विधोर्जुन ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्वेन प्रवेष्टुम च परंतप। गीता ग्यारहवें अध्याय का चौवनवां श्लोक। भगवान कहते हैं मेरा ज्ञान भक्ति से ही होगा, चाहे मुझको जानना हो, चाहे मुझको देखना हो, चाहे मुझ में लीन होना हो, सबके लिए केवल एक साधन है, भक्त्या तु अनन्यया, अनन्य भक्ति। तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयान्ति ते। गीता दसवें अध्याय का दसवां श्लोक। यानी वो जो भक्ति करते हैं मेरी, प्रेम पूर्वक जो मेरा भजन करते हैं, उनको मैं अपना वो दिव्य ज्ञान प्रदान करता हूं जिससे फिर वो मुझे प्राप्त करते हैं। परमात्मा ज्ञान केवल भगवान की भक्ति से ही होता है। उस भक्ति से कृपा होती है, फिर कृपा से भगवान अपना ज्ञान कराते हैं, तब कोई जीव भगवान को प्राप्त करता है और भगवान को प्राप्त करके माया से छुटकारा प्राप्त करता है। इसीलिए कंक्लूजन क्या निकला?
कोटि कल्प सिर मारो गोविंद राधे, भक्ति बिनु ब्रह्म ज्ञान होना बता दे। करोड़ों कल्प तक तुम खोपड़ा भंजन करते रहो, बिना भक्ति के ब्रह्म ज्ञान असंभव।